नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 12 दिसंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, शुक्ल पक्ष की नौवीं तिथि है, नक्षत्र उत्तरा भाद्रपदा है, योग व्यतिपात है, दिन का जो करण है वो बाल है और जो रात का करण है वो कौलव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर एक मिनट से लेकर चार बजकर इक्कीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर बारह बजकर चौवालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर चार बजकर इक्कीस मिनट से लेकर पाँच बजकर बयालीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर बीस मिनट से लेकर एक बजकर चालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मीन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार रवि और नेपच्यून का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में कुछ अच्छी बातें या फिर कुछ अच्छे नतीजे आज के दिन आपके सामने आ सकते हैं। आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ आपके लाभ भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना थोड़ी बन रही है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के बड़े ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करना, आपके जो रुझान है वो फंसने की संभावना ज़्यादा बनती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो आज के दिन आपको काम के सिलसिले में कहीं बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है, लेकिन उसके जो योग आएंगे या फिर उसके जो डिसीजन आएंगे, उसके जो एफर्ट आप लोगे वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होंगे। उनसे कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। आपके सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ आपके दशम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो घर के जो व्यक्ति होंगे, खास करके जो पुरुष वर्ग होंगे, उनके सेहत के बारे में आने वाले दो से तीन दिनों में ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज के दिन कुछ अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह होने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। आज के दिन अगर आपका कोई व्यापार है तो उसमें आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो उससे भी आज आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ आपके भाग्य भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर थोड़ा सा सजग रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। वहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन के बारे में कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, जिसकी वजह से आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए स्ट्रेसफुल साबित हो सकते हैं। उसी प्रकार सेहत के ऊपर ध्यान देना भी ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आपके पंचम भाव में स्थित रवि के साथ आपके अष्टम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज के दिन अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो बहुत ही सजगतापूर्वक आपको व्यवहार करना होगा आने वाले दो से तीन दिनों में। तो ये बात जान लेना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके आने वाले दो से तीन दिनों में खर्चे भी होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो आज के दिन जो सिंह राशि के व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है, उनके लिए आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। जॉब मिलने की संभावना आज के दिन काफ़ी अच्छी बनती है।
आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ आपके सप्तम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। घर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी छोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है। वैसे भी देखा जाए तो पिछले करीबन 15-20 दिनों से आपने ये अनुभव किया होगा, घर का जो वातावरण है वो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं है। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो रही है। बस स्वयं पर थोड़ा सा संयम रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ आपके षष्ठ भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण जो डॉक्यूमेंटेशन की बात बातें हैं या फिर किसी को अगर कोई प्रॉमिसेस करना है, कमिटमेंट करनी है, तो आने वाले दो से तीन दिनों में कोई भी इस प्रकार के डॉक्यूमेंटेशन वाली बात बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि आपके जो अंदाज है वो चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो अगर आप कोई भी काम करते हो, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर कुछ अच्छी बातें हो सकती है। आज आपका कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ आपके पंचम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर विवाद हो सकते हैं और वह विवाद काफ़ी बढ़ भी सकते हैं। तो ध्यान रखिए, ये बात जान लेना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो आज के दिन आप जो भी काम हाथ में लोगे वो पूरे होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। आज के दिन कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्यक्षेत्र है वहाँ पर के जो वरिष्ठ होंगे उनके साथ छोटी छोटी बातों को लेकर कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आपके कार्य क्षेत्र के बारे में बिल्कुल भी नहीं लेना। आने वाले दो से तीन दिनों में ये बात जो अभी कही उस पर अमल करना ज़्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है, आप आराम करना पसंद करोगे, घर पर रहना पसंद करोगे, घर के जो लोग हैं उनके साथ मिलजुल कर रहना पसंद करोगे और सभी प्रकार की आपकी जो इच्छाएं हैं वो आज के दिन पूरी हो सकती है घर के जो बा, बातें हैं उसके संदर्भ में। आज के दिन आपको कुछ इजी मनी जिसे हम बोलते हैं वो मिलने की संभावना भी बहुत ही अच्छी बन रही है। आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ आपके तृतीय भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार की ट्रैवलिंग वाली बातें बिल्कुल भी नहीं करना। अगर करते हो तो जिस वजह से आप ट्रैवलिंग करोगे वो वजह पूरे होने की संभावना थोड़ी कम दिखाई दे रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी बहुत ही अच्छी जमेगी। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आपके लाभ भाव में स्थित रवि के साथ आपके द्वितीय भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। सेहत के बारे में अगर कोई प्रॉब्लम है आपको तो उसके संदर्भ में कुछ लक्षण दिखाई दे सकते हैं। आज के दिन आउट ऑफ the way जाके रिस्क लेके कोई भी काम नहीं करना जो कि इलीगल हो। आने वाले दो से तीन दिन में कोई ऐसे अगर काम करते हो तो उसमें फंसने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है, तो थोड़ा सा सतर्क रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो घर के जो लोग हैं उनके लिए आज के दिन आपको कुछ खर्चे वगैरह करने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ आप ही के राशि का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो अगर आपका विवाह हुआ है तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग को लेकर थोड़े से आप दोनों में तनाव देखा जाएगा। बस खुद पर थोड़ा कंट्रोल रखिए, थोड़ा संयम रखना ज़्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। आपसे बुजुर्ग जो लोग हैं, जो कि आपके मित्र परिवार में हैं, उनके साथ गपशप हो सकती है, उसके साथ उनके साथ आपका कुछ अच्छा टाइम स्पेंड भी हो सकता है। आज के दिन कुछ लाभ भी मिलने के आसार काफ़ी अच्छे बनते हैं। आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ आपके व्यय भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आने वाले 2 से 3 दिनों में अगर आपको कहीं बाहर घूमना फिरना है, कोई ट्रैवलिंग करनी है, तो सोच समझ कर कीजिए, खुद को थोड़ा सा संभलिए, क्योंकि आपके ट्रैवलिंग के दरमियान ऐसी कोई प्रॉब्लम आ सकती है जिसके वजह से आप विचलित हो सकते हो। तो दोस्तों, ये था दिनांक 12 दिसंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको यह राशिफल कैसे लगा, आपने इसका अनुभव किस प्रकार से लिया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।